नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं, जिसको देखकर निश्चित ही आज आपको लगने वाला है कि भारत का जो वैश्विक स्तर पर प्रभाव है वो लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत और कनाडा के जो संबंध हैं वो खराब हुए थे, जिसके चलते पूरी दुनिया जो है वो ही इस मामले के अंदर इन्वॉल्व हुई थी। लेकिन भारत जो है वो अब कनाडा से पीछे नहीं हटा था। कारण क्या था भारत और कनाडा के रिश्ते खराब होने का? तो कारण थे ये व्यक्ति, तस्वीर में ये आपको दिखाई देते हैं, ये हैं प्रधानमंत्री कनाडा के, नाम है जिनका जस्टिन ट्रूडो, जिन्होंने अपने देश की संसद के अंदर स्वयं कहा था कि भारत ने इनके देश की धरती पर हरदीप सिंह निज्जर नाम के एक आतंकी को मरवाया था। इसके चलते भारत और कनाडा के रिश्ते खराब हुए थे। असल में क्या ये रिश्ते भारत की जल्दबाजी के कारण खराब हुए थे? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। असल में एक लंबे समय से, कई सालों से कनाडा के अंदर लगातार भारत विरोधी गतिविधियां हो रही थीं कनाडा के अंदर, लेकिन जस्टिन ट्रूडो की सरकार लगातार उसके ऊपर उदासीन व्यवहार अपना रही थी और भारत के खिलाफ होने वाली गतिविधियों पर कोई भी लगाम इनके द्वारा लगाई नहीं जा रही थी। ऐसी स्थिति में भारत की सरकार को भी अच्छी तरह से पता था कि कोई भी कदम भारत के द्वारा जब उठाया जाएगा तो भारत और कनाडा के रिश्ते निश्चित तौर पर खराब होंगे। और अब आपको जानकर आश्चर्य होगा कि कनाडा के प्रधानमंत्री ने फिर भारत के ऊपर आरोप लगाया है कि इनके जो इलेक्शन हुए हैं, चुनाव जो हुए हैं, इनके यहाँ पर दो बार के चुनाव हुए हैं, 2019 और 2021। असल में दो टर्म जो होता है इनका चार साल का टर्म होता है, लेकिन बीच में दो साल के बाद ही इन्होंने इलेक्शन क्यों कराए इसको भी आज के सेशन में जानेंगे। लेकिन 2019 और 2021 के जो चुनाव हैं कनाडा के अंदर, जिसमें जस्टिन ट्रूडो प्रधानमंत्री दोनों बार बने थे, उनको भारत के द्वारा प्रभावित कराया गया है, ऐसा इनके द्वारा आरोप लगाया गया, गया है। असल में ये आरोप कम लगता है, लेकिन इससे आपको जरूर महसूस होगा कि कनाडा किस प्रकार का एक देश है। और साथ में जैसा आज तक हम सुनते आए थे, हम आज तक देखते आए हैं, पाकिस्तान का यदि उदाहरण लें तो पाकिस्तान के अंदर जो इमरान खान हैं वो अभी भी जेल के अंदर हैं, उनको 10 साल की सजा सुना दी गई है। उन्होंने आरोप लगाए थे अमेरिका के ऊपर कि अमेरिका ने उनके चुनाव प्रभावित किए हैं। ऐसे ही हम बांग्लादेश के अंदर देखते हैं, तमाम देश ऐसे हैं जो बड़े-बड़े देश हुआ करते थे, जो विकसित देश हुआ करते थे, वो एक दूसरे के यहाँ पर, छोटे देशों के यहाँ पर या एक दूसरे देशों के यहाँ पर चुनाव प्रभावित करते थे। लेकिन अब भारत का नाम भी इस लिस्ट के अंदर आ गया है कि क्या भारत इतना सक्षम अब हो चुका है कि एक विकसित देश जहाँ नाम है जिसका कनाडा, उसके चुनाव को भारत के द्वारा प्रभावित किया जा सकता है। बड़े आनंद की ये बात है, निश्चित ही आपको ये खुशी जरूर होगी कि चुनाव यदि भारत, जब किसी देश का राष्ट्राध्यक्ष खुद कहता है कि उनके यहाँ के चुनाव भारत ने प्रभावित कराए हैं, तो निश्चित ही ये एक जानने वाली खबर है। आप न्यूज़ देखते हैं, Canada probe to look into India's role in influencing elections, कि चुनाव को प्रभावित करने में भारत का क्या योगदान रहा है उसकी हम अब जांच कर रहे हैं, ऐसा कनाडा के द्वारा कहा गया है। Canada officially adds India to tell to its probe on election meddling. Election की जो मेडलिंग है उसके अंदर जो जांच चल रही है, प्रोब चल रहा है, उसके अंदर कनाडा ने ऑफिशियली अब इंडिया का नाम शामिल कर दिया है कि अब हम इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोचेंगे। अब आपके मन में सवाल आएगा कि भारत आखिर क्यों प्रभावित करने लगा इनके यहाँ पर चुनाव। तो बड़ी मात्रा में लगभग पाँच पॉइंट एक परसेंट के करीब जो टोटल पॉपुलेशन है कनाडा की, उसके अंदर सिर्फ भारतीय रहते हैं और भारतीयों में भी सिर्फ और सिर्फ जो सिख समुदाय के लोग हैं वो भी बहुत बड़ी मात्रा में इसके अंदर जो टोटल भारतीय रहते हैं 5.1 परसेंट इनकी टोटल पॉपुलेशन के, उसमें से भी लगभग लगभग आप माने यदि 5.1 परसेंट को आप 100 परसेंट लेकर देखते हैं तो उसमें से लगभग 80 परसेंट के करीब आपको यहाँ सिर्फ सिख मिलेंगे, बाकी जो है अदर कम्युनिटीज भारत से गई हैं कनाडा, वो मिलेंगी। ऐसी स्थिति में जब भारत के विरोध में प्रदर्शन कनाडा के अंदर लगातार चल रहे थे तो इनका कहना है कि भारत ने प्रयास किए होंगे कि जो सिख समुदाय, खालिस्तानी समर्थक जो समुदाय है, जो ट्रूडो को वोट करता है, वो वोट इनको ना दे पाए। या फिर एक दूसरा तरीका इसका ये भी हो सकता है कि किस प्रकार से भारत ने प्रभावित किए हैं, वो तरीका थोड़ा सा लगता ही नहीं है कि भारत ने कुछ प्रभावित किया है। जब 5.1 परसेंट टोटल पॉपुलेशन का जब इंडियन पॉपुलेशन है, ऐसी स्थिति में इंडिया के द्वारा इंडियंस से शायद ये कहा गया हो कि आपके हित में जो भी नेता काम करे आप उसको वोट कीजिए। जैसा कि कहा जाता है कि जो आपके हित में कनाडा के अंदर काम करता हो उसके लिए आप वोट करें इंडिया के द्वारा। लेकिन ये बिल्कुल भी किसी भी तरह की कोई इंडिया का प्रभावित कर, इंडिया के द्वारा चुनाव प्रभावित करना बिल्कुल नहीं बोला जाएगा, क्योंकि भारत हमेशा हर देश के अंदर अपने नागरिकों के हित के बारे में सुरक्षा करता है, चिंता करता है। आगे बात करें, India Canada broadens probe into alleged Indian interference in federal elections. जो इनके फेडरल इलेक्शंस थे उस जांच को अब और ज्यादा इन्होंने तेज कर दिया है, गंभीरतापूर्वक ये जांच कर रहे हैं। कनाडा ने खालिस्तानी आतंकी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या के लिए भारत को जिम्मेदार बताया था। इसके बाद से ही दोनों देशों के रिश्तों में तनाव है। अब वहां के चुनाव में विदेशी दखल की जांच कर रहे कमीशन ने कहा है कि इस मामले में भारत का नाम भी आया है। कमीशन ने ट्रूडो सरकार से इस मामले की जानकारी मांगी है। बाकायदा एक कमीशन नियुक्त किया गया है जो इस मामले में जांच कर रहा है। ये आप देखते हैं, public inquiry into foreign interference in federal elections. कुल मिलाकर जो फॉरेन इंटरफेरेंस इनके यहां पर रहा है उसको लेकर ये अब जांच कर रहे हैं, जिसमें इंडिया का नाम आया है। अब आप जरूर जानना चाहेंगे कि स्ट्रक्चर क्या है कनाडा के अंदर पार्लियामेंट का, या फिर कनाडा की जो सरकारें हैं वो चलती किस प्रकार से हैं। तो इनके जो इलेक्शंस हैं उनको बोला जाता है नेशनल या फिर फेडरल इलेक्शंस इन कनाडा किस प्रकार होते हैं। तो कनाडा की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर भी दो हाउस हैं। दो हाउस, जैसे कि भारत की यदि हम संसद की बात करते हैं, जो भारत की पार्लियामेंट है उसके अंदर भी दो सदन हैं। कौन-कौन से? एक है लोकसभा। लोकसभा हमारा वो सदन है जहां से हमारे सांसद चुनकर आते हैं, लोग डायरेक्ट इन्हें वोट करते हैं और लोगों का वोट लेकर ये चुनकर आते हैं, सीधे सांसद बनते हैं। दूसरा जो हमारा अपर हाउस है हम उसको बोलते हैं राज्यसभा के नाम से हम उसे जानते हैं, राज्यसभा। राज्यसभा के अंदर डायरेक्ट इलेक्शंस होना जरूरी नहीं है, बल्कि कुछ कैटेगराइज्ड इलेक्शन होते हैं और इसको वरिष्ठ सदन माना जाता है। राज्यसभा कभी भी भंग नहीं होती है। इसके जो मेंबर्स हैं हर पाँच साल बाद एक तिहाई जो मेंबर्स हैं वो चेंज इसके कर दिए जाते हैं। लोकसभा के अंदर हर पाँच साल बाद नया चुनाव होता है और लोकसभा के अंदर जो सदन का नेता होता है उसी को हम प्रधानमंत्री के तौर पर जानते हैं। तो ऊपर की यदि हम सिस्टम समझें कनाडा का, तो कनाडा के अंदर जैसे भारत के अंदर लोकसभा है उसी प्रकार से इनके अंदर होता है लोकसभा के समकक्ष house of commons. House of commons इसको बोला जाता है। इंग्लैंड के अंदर ये प्रथा चलती है हाउस ऑफ लॉर्ड्स वाली, जैसे हमारे यहाँ दो सदन है, दूसरा है राज्यसभा। इंग्लैंड के अंदर ये चलती है हाउस ऑफ लॉर्ड, लेकिन इनके यहाँ बोला जाता है इसको सीनेट। कनाडा के अंदर राज्यसभा को सीनेट की तरह माना जाता है। सीनेट इनका बिल्कुल हमारे राज्यसभा की तरह परमानेंट चलने वाला सदन है। इसके जो मेंबर्स हैं वो 75 साल की अपनी एज तक इसके मेंबर बने रहते हैं और राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री की सिफारिश पर इनको नियुक्त किया जाता है कनाडा के अंदर। अब ऐसा भी हो होता है ऐसा कभी-कभी कि इन राज्यसभा के जो सांसद हैं, जो सीनेटर्स हैं कनाडा के अंदर, वो किसी प्रधानमंत्री से ज़्यादा भी अपने पद पर बने रहते हैं, क्योंकि चार साल का टर्म होता है इनका प्रधानमंत्री का, और सीनेट, सीनेटर की जो एज होती है वो 75 तक ये अपने पद पर बने रहते हैं। तो ये था इनका किस प्रकार से इनके यहाँ पर सीट्स वगैरह होती हैं। जो सीट का नंबर है वो 338 इनके यहाँ लोकसभा के समकक्ष जो हाउस ऑफ कॉमन्स के मेंबर होते हैं, एमपी होते हैं, वो 338 होते हैं। और इनकी जो राज्यसभा है जिसको हम सीनेट के नाम से जानते हैं उसके अंदर 105 मेंबर्स होते हैं। National elections are governed by Canada elections act. Canada elections एक एक्ट बनाया गया है जिसके चलते कनाडा के अंदर एक एजेंसी है, नाम है जिसका इलेक्शंस कनाडा। जैसे हमारे यहाँ पर एजेंसी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, और उसी तरह से कनाडा के अंदर है इलेक्शंस कनाडा नाम से, जो कि इनके यहाँ पर चुनाव कंडक्ट कराती है। बात करते हैं पार्टी के बारे में, कौन-कौन सी इनके यहाँ पार्टी है। तो मेजरली दो पार्टियां कनाडा के अंदर रहती हैं सत्ता के अंदर। या तो एक पार्टी है लिबरल पार्टी, वो रहती है सत्ता में हमेशा, या फिर दूसरी पार्टी है कंजर्वेटिव पार्टी, वो सत्ता में रहती है। और लिबरल पार्टी से ही आते हैं जस्टिन ट्रूडो। एक तीसरी पार्टी और है जो भी, जो कि फिलहाल एक चुनाव में अच्छा प्रदर्शन थोड़ा सा कर गई थी। बाकी जस्टिन ट्रूडो आप लिबरल पार्टी के साथ देखते हैं और बाकी ये फिलहाल इनके अपोजिशन के अंदर बने हुए लगातार रहते हैं। अब चुनाव जो हैं दो साल क्यों दो साल के अंदर ही चुनाव हुए? 2019 के अंदर चुनाव हुए थे कनाडा के अंदर। तो हुआ ऐसा कि जो इनकी लिबरल पार्टी है जस्टिन ट्रूडो वाली, वो चुनाव के अंदर 155 सीट ही जीत पाई थी, इसलिए इन्हें गठबंधन की सरकार बनानी पड़ी थी। गठबंधन की सरकार जब भी बनती है तब इंडिपेंडेंटली कोई भी लेजिस्लेशन या कहें कानून पास करने में समस्याएं आती हैं, डिसीजंस लेने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जब आपके पास पूर्ण बहुमत नहीं है तो दूसरी पार्टी की बात आपको सुननी होती है। यही बात ट्रूडो को परेशान कर रही थी। तो ट्रूडो जो है वो अपना कानून वगैरह ठीक से नहीं बना पा रहे थे। तो 2019 के बाद 2021 में कोरोना आ जाता है। कोरोना के अंदर काफ़ी बड़ी संख्या में वैक्सीनेशन किया जाता है लोगों का। ऐसी स्थिति में छवि अच्छी हो जाती है जस्टिन ट्रूडो की और मौका मिल जाता है कि अब 2019 के बाद 2021 में चुनाव करा लिए जाएं और पूर्ण बहुमत की सरकार बना ली जाए। ऐसा ही इनके द्वारा किया जाता है। 2021 में बीच में ही चुनाव करा लिए जाते हैं और पूर्ण बहुमत से ये आ जाते हैं सत्ता के अंदर, जिससे कि बिना किसी पार्टी के ऊपर डिपेंड हुए ये अपने चुनाव वगैरह लड़ सकें या अपने डिसीजंस ले सकें, कानून वगैरह फेरबदल दुनिया के अंदर करते रहें ये। अब जो आप कहानी देख रहे हैं कि क्या सिर्फ भारत के ऊपर ही आरोप लगे हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। चाइना के ऊपर भी इन्होंने ऐसे ही आरोप लगाए थे। ये आप न्यूज़ कटिंग देखते हैं, 6 मार्च 2023 की द वाशिंगटन पोस्ट अमेरिका के न्यूज़पेपर की ये कटिंग है। Trudeau orders probe of alleged Chinese interference in Canadian election. कुल मिलाकर इनके यहाँ पर जो चुनाव हैं वो कभी चाइना प्रभावित कर देता है, कभी इंडिया प्रभावित किए जा रहा है। आगे आप देखेंगे रसिया का भी नाम इसके अंदर आ रहा है, ईरान का भी नाम इसके अंदर आ रहा है। तो ये जांच पे जांच बिठाए जा रहे हैं और चाइना के ऊपर भी एलिगेशंस लगा चुके हैं, जिसके परिणाम में चाइना ने इन्हें काफ़ी ज़्यादा भला बुरा कहकर इनको डांट फटकार दिया था। आप देखते हैं Chinese FM slams Canada's accusation कि ये जो है पूरी तरह से खंडन कर दिया था, इसकी निंदा की गई थी इनके द्वारा, चाइना के द्वारा, कि हमारा इसमें किसी प्रकार का कोई इंटरफियरेंस नहीं है और जो तुम्हारा आरोप है वो है सिंपली रेडिकुलस, एक भद्दा आरोप लगाया है जिसके चलते काफ़ी तलखियां देखने को मिली थी। जैसा हमने इंडिया और कनाडा के केस में देखा था, सेम वैसा ही कुछ देखने को सिर्फ इतनी सी बात के ऊपर लग गया था। चाइना ने कनाडा के डिप्लोमेट्स तक अपने यहाँ से भगा दिए थे, जिसके बदले में कनाडा ने भी चाइना के डिप्लोमेट्स अपने यहाँ से भगा दिए थे। कुल मिलाकर इस छोटी सी बात के ऊपर चाइना और कनाडा के अंदर काफ़ी ज़्यादा तनातनी हो चुकी थी। और कौन-कौन से देश हैं जिनके ऊपर इन्होंने आरोप लगाए हैं, तो कनाडा का यह कमीशन चीन के अलावा रूस और ईरान की कथित संलिप्तता की जाँच कर रहा है कि ये दोनों देश भी इस इंटरफियरेंस के अंदर शामिल हैं। चुनावों में जस्टिन ट्रूडो के नेतृत्व वाले उदारवादियों को फिर से निर्वाचित होते देखा गया। चीन पर आरोप लगाया गया कि उसने पर, परंपरावादियों के खिलाफ, जो कंजर्वेटिव्स हैं उनके खिलाफ उदारवादियों का समर्थन किया था। कुल मिलाकर इनके द्वारा यह आरोप प्रत्यारोप चल रहा है। Canadian study permits for Indian see 86% decrease. अब ये खबर आपको संबंधित जाननी है कि क्या प्रभाव ये पड़े हैं भारत और कनाडा के रिश्ते की वजह से, कनाडा को नुकसान होना है या फिर भारत को नुकसान होना है। निश्चित ही जब दो देशों के रिश्ते खराब होते हैं तो प्रभाव दोनों के ऊपर ही पड़ता है। लेकिन हमारे जो स्टूडेंट्स हैं बड़ी संख्या में कनाडा के अंदर रह रहे थे और अब छियासी परसेंट का डिक्रीज देखने को मिला है, क्योंकि कुछ शर्तें इनके द्वारा ऐसी रख दी गई हैं। डिप्लोमेट्स जो हैं वो एक दू-, दूसरे देशों के अंदर जो स्टाफ है वो मौजूद नहीं है, वीज़ा वगैरह के अंदर काफ़ी समस्याएं आ रही हैं। इसके चलते छियासी परसेंट कमी देखने को मिलेगी, जिस कमी को पूरा करने के लिए फिलहाल 26 जनवरी हमारे रिपब्लिक डे पर 2024 में आए थे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन। मैक्रोन साहब वादा करके गए हैं कि अब हम अपने यहाँ पर इंडियन स्टूडेंट्स को बुलाएंगे, लेकिन कनाडा से ये संख्या लगातार अब घट रही है। Indian students skip Canada amid political row. जो स्टूडेंट्स हैं वो भी कनाडा जाने में कुछ खास दिलचस्पी नहीं दिखा रहे हैं। थोड़ी बात करें अगर फिगर्स के बारे में, तो सिर्फ जो स्टूडेंट्स रहते हैं कनाडा के अंदर, उनसे जो कमाई होती है कनाडा की वो होती है लगभग 10.2 बिलियन डॉलर, क्योंकि स्टूडेंट जब जाते हैं तो फीस भी पे करते हैं, वहां पर रहते भी हैं, खाते भी हैं, सब काम करते हैं। तो सालाना कमाई लगभग 10.2 बिलियन डॉलर की कनाडा को भारत से होती थी। अब इसके अंदर सीधे-सीधे छियासी पिचासी परसेंट की कमी आने की संभावनाएं बरकरार हैं। थोड़ा सा जानते हैं कि कनाडा जाने वाले भारतीय छात्रों की संख्या क्या रही है, क्या नहीं रही है। तो 2009 के ये आंकड़े देखते हैं, उस समय इकतीस हज़ार छह सौ पैंसठ भारतीय छात्र 2009 के अंदर कनाडा में रहा करते थे, पढ़, पढ़ा करते थे। उसके बाद 2018 आता है, उसमें एक लाख इकहत्तर हज़ार पाँच सौ पाँच संख्या इनकी हो जाती है। और इसके बाद आप देखेंगे 2022, 2018 के बाद सीधे जब 2022 सिर्फ 4 साल बाद के आंकड़े आप देखते हैं तो ये संख्या लगभग लगभग दुगनी के करीब हो जाती है। तीन लाख बीस हजार स्टूडेंट्स 2022 में कनाडा में भारत के पढ़ रहे थे।
अब आप जरूर जानना चाहेंगे कि भारत के जो लोग हैं वो कनाडा के अंदर कब से और क्यों रह रहे हैं और लगातार इनकी संख्या बढ़ती हुई क्यों जा रही है। तो समय है अठारह सौ सत्तानवे का, जब भारत के ऊपर ब्रिटेन का शासन हुआ करता था, हम ब्रिटिश सरकार के अधीन हुआ करते थे। उस समय क्वीन विक्टोरिया के साथ गई सैन्य टुकड़ी में शामिल थे कनाडा जाने वाले पहले सिख रिसालेदार मेजर केसर सिंह। केसर सिंह पहले सिख थे जो कि कनाडा में गए थे, क्योंकि उस समय भारत की जो फोर्सेस थी, भारत के जो आर्मी थी या कहें भारत के जो फौजी थे, वो ब्रिटेन की तरफ से पूरी दुनिया के अंदर युद्ध लड़ा करते थे। अगले कुछ सालों में 5000 भारतीय ब्रिटिश कोलंबिया पहुंचे, जिसमें 90% सिख थे। दो ही जगह ऐसी हैं कनाडा के अंदर जहां बड़ी मात्रा में भारतीय रहते हैं, एक है ब्रिटिश कोलंबिया और एक है ओंटारियो। ओंटारियो में भी काफ़ी संख्या में भारतीय पाए जाते हैं और यहाँ भी। तो 90% सिख इसके अंदर थे, 5000 टोटल जो भारत से गए थे लोग। 1907 में कनाडाई सरकार ने वहां पहुंचने वाले भारतीयों के पास 200 डॉलर होने की शर्त रखी कि जिस व्यक्ति के पास 200 डॉलर होंगे वही कनाडा के अंदर रह सकता है। 1960 में कनाडा की लिबरल पार्टी की सरकार ने सिखों के बसने के लिए नियम आसान किए। स्टैटिस्टिक्स कनाडा की 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक कनाडाई जनसंख्या में करीब साढ़े अठारह लाख यानी 5.1 परसेंट लोग भारतीय हैं। कनाडा में 7.71 लाख लोग जो हैं वो हैं सिख समुदाय के। यह कनाडा की चौथे सबसे बड़ा और तेजी से बढ़ने वाला समुदाय है। कनाडा में ज़्यादातर लोग बेहतर लाइफस्टाइल के लिए पैसे कमाने जाते हैं। कनाडा में कम बेरोजगारी दर है। इसका ये एक बड़ा फैक्टर है कि लोग कनाडा जाना पसंद करते हैं। अच्छी सैलरीज कनाडा के अंदर लोगों को मिलती हैं। अब जो हम चर्चा कर रहे थे कनाडा का क्या ऐसा नियम बनाया गया है जिससे संख्या के अंदर कमी आ रही है, तो एक नया नियम इनके द्वारा चेंज किया गया है। वीज़ा के जो नॉर्म्स हैं उनको, उनके अंदर चेंजेस किए गए हैं कुछ इंडियन स्टूडेंट्स के लिए कि कम से कम दो साल का वीज़ा आपके पास होना चाहिए, तभी आप कनाडा के अंदर पढ़ाई कर सकते हैं। अमूमन स्टूडेंट्स जाते हैं कुछ समय का वीज़ा लेकर और बाद में वीज़ा एक्सटेंशन के माध्यम से वीज़ा एक्सटेंड होते रहते हैं, लेकिन अब जब स्टूडेंट्स आएंगे तो कम से कम दो साल का वीज़ा उनके पास होना चाहिए। ये एक कठोर नियम है जिसके चलते भी इंडियन स्टूडेंट्स की कनाडा में संख्या कम हो सकती है, या कहें दूसरे शब्दों में कि कनाडाई सरकार के द्वारा ये नियम इसीलिए बनाया गया है कि भारतीय स्टूडेंट्स कनाडा में कम पहुंच पाएं। आपकी क्या राय है इस बारे में कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।